स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का studyiq PCS के इस प्लेटफॉर्म पर। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे, आपकी तैयारी भी बहुत बेहतर तरीके से चल रही होगी। और जिस तरह से आपका सहयोग मिल रहा है, हमारा ये जो प्रोग्राम है जिसमें gs for prelims के अंतर्गत हमने साइंस को चुना है और इसके अंतर्गत अलग अलग टॉपिक्स को हम लोग कवर कर रहे हैं। तो इस टॉपिक को आप जिस तरह से पसंद कर रहे हैं तो हमें उम्मीद है कि आप रिवीजन भी अच्छे तरीके से कर ही रहे होंगे। और इसमें हमारा जो टॉपिक चल रहा था circulatory system चल रहा था, उसमें कुछ क्वेश्चंस बचे रह गए थे, उसको आज हम लोग कवर करेंगे। यानी कि आज circulatory system का ये पार्ट थ्री होगा। इसमें हमने कुछ ऐसे सवालों को भी शामिल किया है जो कि ब्लड ग्रुप और ब्लड ट्रांसफ्यूजन यानी कि रक्त आदान से संबंधित है, क्योंकि circulatory system हम अपनी बात करें तो बॉडी फ्लूइड की होती है। बेसिकली हम यहाँ पर ब्लड सर्कुलेशन की बात करते हैं, तो ब्लड से जुड़ी हुई कुछ महत्वपूर्ण चीज़ों को भी हम यहाँ पर और जानने की कोशिश करेंगे। यानी कि ब्लड ग्रुप से संबंधित कुछ क्वेश्चन को आज के एपिसोड में हम लोग शामिल कर लेंगे और इस तरह से circulatory system को तो कवर करेंगे ही करेंगे, साथ ही साथ ब्लड ग्रुप से जुड़े जो भी कुछ कंसेप्शन है, जो मिसकंसेप्शंस है, कुछ कॉन्सेप्ट्स हैं, उन पर भी हम लोग बातचीत कर लेंगे। अगर आप लोग को सही लगेगा तो ब्लड ग्रुप के ऊपर एक अलग से भी सेशन मैं ले लूंगा। तो फटाफट लाइव सेशन के साथ जुड़ जाइए और जो भी आपके अन्य साथी साथी हैं उन तक लाइव सेशन को आप फॉरवर्ड कर दीजिए, जिससे कि इसका लाभ उन सबको भी मिल सके। जैसा कि आप सभी देख रहे हैं कि यूपी पीसीएस की जो परीक्षाएं हैं, परीक्षा की जो डेट है वो बढ़ गई थी। आरओ की जो परीक्षा थी, आरओ एआरओ की, वो कैंसिल हो गई थी। अगर ये परीक्षाएं आयोजित हो गई होती, आरओ एआरओ की परीक्षा स्थगित ना हुई होती, कैंसिल ना हुई होती, तो अब तक आप रिजल्ट का इंतजार कर रहे होते। तो इंतजार कभी खत्म नहीं होता है। अब आप इंतजार कर रहे हैं कि परीक्षा कब होगी, लेकिन परीक्षा कब होने के इंतजार के साथ ही साथ जुड़ा है कि आपकी तैयारी कितनी बेहतर तरीके से हो चुकी है। तो समय का सदुपयोग करिए और इसीलिए जो हमने ये प्रोग्राम शुरू किया है जिसमें एमसीक्यू के माध्यम से हम प्रैक्टिस करवाते हैं। यहाँ पर ना केवल एमसीक्यू के माध्यम से आपको हम प्रैक्टिस करवाते हैं, बल्कि इन टॉपिक से जुड़े हुए जो भी महत्वपूर्ण कॉन्सेप्ट हैं उनको भी क्लियर करने की कोशिश करते हैं। तो सेशन को बहुत ही ध्यान से देखिए, कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है तो आप ज़रूर मुझसे पूछिए, कमेंट सेक्शन में पूछिए, मेरे टेलीग्राम चैनल पर पूछिए, ग्रुप पर पूछिए, इंस्टाग्राम पर पूछिए। लेकिन जो समय आपको मिला है उसका सदुपयोग करिए और अपनी सफलता को सुनिश्चित करिए, क्योंकि अगर पिछले कुछ सालों में अगर देखें तो जो प्रीलिम्स का पैटर्न है, चाहे वो किसी भी स्टेट के पब्लिक सर्विस कमीशन के द्वारा एग्जाम कंडक्ट कराया जा रहा हो, वो बिल्कुल यूपीएससी को फॉलो करने की कोशिश कर रहे हैं और उनका जो क्वेश्चन का लेवल है वह दिन ब दिन टफ होता चला जा रहा है। तो इसलिए बेसिक कॉन्सेप्ट आपके ज़रूर क्लियर होने चाहिए, क्योंकि किसी भी चीज़ की फाउंडेशन जो है वो बहुत मजबूत होनी चाहिए, तभी उसके ऊपर ऊंची इमारत हम बना सकते हैं। तो इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए जो प्रोग्राम हमने शुरू किया है gs for prelims, इसमें हम स्टैटिक पोर्शन को सब्जेक्ट वाइज करके कवर करते हैं। तो इसी के अंतर्गत चलिए circulatory system का पार्ट थ्री हम लोग शुरू करते हैं। आपको कुछ चीज़ें अगर याद है तो बहुत अच्छा, नहीं याद है तो थोड़े से रिवीजन के तौर पर मैं यहाँ पर फटाफट आपको ब्रीफ कर दूं, क्योंकि ऐसे बहुत से स्टूडेंट होंगे जो कि नए सिरे से हमारे साथ जुड़ रहे होंगे, तो उनको थोड़ा सा एक मैं ब्रीफ कर देता हूं। बहुत ज़्यादा हम नहीं जाएंगे क्योंकि कम समय में हमें ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को कवर करना है और आज इसे ख़त्म करना है। तो मैंने आपको बताया था <clears throat> कि जो circulatory system है हमारा, तो ह्यूमन में अगर हम बात करें तो डबल circulatory system हम कहते हैं सिस्टम, ठीक है। जो हमारा रक्त परिसंचरण तंत्र है उसे दोहरा परिसंचरण तंत्र कहते हैं। क्यों कहते हैं ये मैं आपको बता चुका हूं, लेकिन एक बार थोड़ा सा फिर से ब्रीफ कर देता हूं। इसके अंतर्गत अगर हम देखें तो जो हृदय है, हार्ट है, वो मेन ऑर्गन है जिसके द्वारा जो है ब्लड पंप किया जाता है different parts of the body, ठीक है। तो सबसे पहले एक बार हार्ट के एक स्ट्रक्चर का मैं आपको एक आइडिया दे दूं, ठीक है। हालांकि मैं पहले भी बना चुका हूं और आप लोगों को पता ही होगा। ये चार चैम्बर, चार कक्ष का होता है। मनुष्य का हृदय की अगर बात करें, इसकी तीन लेयर होती है, पेरिकार्डियम, मीजोकार्डियम और इंडोकार्डियम, ठीक। यहां पर आप देखिए ये जो है राइट ऑरिकल, लेफ्ट ऑरिकल, ये राइट वेंट्रिकल और ये लेफ्ट वेंट्रिकल है, ठीक। अब यहां पर आप देखिए इस तरह से स्ट्रक्चर होता है। ये सुपीरियर वेना कावा है, ये इंफीरियर वेना कावा है, ये कोरोनरी वेन है, ठीक है। अब यहां पर एक एओर्टा लगा हुआ है, ठीक है, इस तरह से। यहां पर पेसमेकर है, यहां एवी नोड है, यहां पर एक ये पल्मोनरी एओर्टा है या पल्मोनरी आर्टरी भी कहते हैं, पल्मोनरी एओर्टा। यहां पर एक वेन आकर के खुलती है, इसको हम कहते हैं, इसको यहां पे लिख दे रहा हूं पल्मोनरी वेन।
ठीक है, थोड़ा सा इसका फिगर कॉम्प्लिकेटेड है अगर, लेकिन आप ध्यान से इसको देख लेंगे तो समझ में आ जाएगा। ब्रीफ करता हूं आपको चीजें। देखिए सुपीरियर वेना कावा और इंफीरियर वेना कावा क्या करते हैं, ये जो है inferior superior vena cava body जो हमारी है उसके ऊपरी हिस्से से ब्लड को लेके आती है राइट ऑरिकल में, और इंफीरियर वेना कावा शरीर के निचले हिस्सों से ब्लड को लेकर के आती है राइट ऑरिकल में। तो राइट ऑरिकल में अगर देखें तो यहाँ पर जो ब्लड आ रहा होता है ये अशुद्ध रक्त होता है, जिसे हम डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कहते हैं। अब डीऑक्सीजनेटेड ब्लड या अशुद्ध रक्त जब यहाँ पर आ गया, ठीक है, तो इसके बाद जो यहाँ पर आप देखें वॉल्व लगे होते हैं, इसको ट्राइकस्पिड वॉल्व कहते हैं, और यहाँ पर इस तरह से होते हैं, इसको बाइकस्पिड वॉल्व कहते हैं। ठीक, तो यहाँ पर इन वॉल्व के थ्रू जो होता है यहाँ पर ब्लड जो है आता है राइट वेंट्रिकल में, और यहाँ से अशुद्ध रक्त जो है पल्मोनरी एओर्टा के थ्रू चला जाता है लंग्स में। लंग्स में जो है जो अशुद्ध रक्त होता है उसकी शुद्धिकरण होती है, यानी कि ऑक्सीजनेटेड ब्लड फिर लंग्स से आता है लेफ्ट ऑरिकल में, किसके थ्रू, पल्मोनरी वेन के थ्रू आता है। और पल्मोनरी वेन के थ्रू जब यहाँ पर लेफ्ट ऑरिकल में आ जाता है तो यहाँ पर ये लेफ्ट वेंट्रिकल में आता है बाइकस्पिड वॉल्व की वजह के द्वारा। और फिर यहां से जो ये एक एओर्टा है, ठीक है, इस एओर्टा के through different parts of the body तक रक्त को भेज दिया जाता है। अब यहां पर देखिए कि एक बार रक्त यहां से आ रहा है, फिर रक्त जो है यहां से चला जा रहा है लंग्स तक, फिर लंग्स से फिर यहां पर रक्त आ रहा है, फिर यहां से, तो दो बार ये यहां पर ब्लड आ जा रहा है, तो इसीलिए इसे डबल ब्लड सर्कुलेशन कहते हैं। इसे सर विलियम हार्वी के द्वारा खोजा गया था, सर विलियम हार्वी, ठीक है, इन्होंने बताया था। ठीक, तो ये पूरी की पूरी रक्त परिसंचरण की जो विधि है, क्रियाविधि है, ये है। इसके अलावा यहाँ पर आप देखिए जो इलेक्ट्रिक इंपल्स की बात होती है वो पेसमेकर या इसे साइनस नोड भी कहते हैं, यहाँ से शुरू होती है, ये पास कर दी जाती है कहाँ पर, एवी नोड पर। एवी नोड के बाद यहाँ पर ये बंडल ऑफ हिस होते हैं, यहीं पर परकिंजे फाइबर्स लगे होते हैं। तो इसके बाद यहाँ पर ये जो इलेक्ट्रिकल इंपल्स है ये बंडल ऑफ हिस और परकिंजे फाइबर के थ्रू पूरे के पूरे हृदय में फैल जाती है, ये पूरी की पूरी इलेक्ट्रिक इंपल्स जो होती है। तो ये इसकी पूरी की पूरी क्रियाविधि थी। फटाफट क्वेश्चन पर हम लोग करते हैं क्योंकि ये बहुत ज़्यादा लेंदी भी हो जाएगा। तो चलिए सवाल शुरू करते हैं। When a person becomes older his blood pressure generally, ठीक है, decreases, increases, remains the same, varies widely. जब कोई व्यक्ति बूढ़ा हो जाता है तो उसका रक्तचाप सामान्यतः क्या हो जाता है, घट जाता है, बढ़ जाता है, वही रहता है या व्यापक रूप से भिन्न हो जाता है। तो देखिए बेसिकली ब्लड प्रेशर की अगर हम बात करें तो इसके लिए कोई अभी तक ऐसा रूल या कोई भी चीज़ कंक्रीट हमारे पास कोई भी आइडिया नहीं है कि ब्लड प्रेशर इंक्रीज होने का क्या एग्जैक्ट कारण होता है। ये कई चीज़ों पे निर्भर करता है, एज पे भी निर्भर करता है, या कोई ऐसी सिचुएशन है, कभी हम टेंशन में हैं, ठीक है, कभी हमने खाना नहीं खा रखा है, या हमने खाने में ज़्यादा नमक मिला लिया है, यानी कि हमने हम साल्ट को हम ज़्यादा कंज्यूम कर गए, तो अलग अलग स्ट्रेस के कंडीशन में है, तो डिफरेंट जो भी कंडीशंस होती हैं उस पर भी ये निर्भर करता है। लेकिन कोई कंक्रीट अभी तक इस पर आ, बात करें कि जिसकी वजह से ये बढ़ता है, नहीं पता चल सका है, ठीक। लेकिन एक मोटे मोटे तौर पर एक आइडिया लगाया जाए तो जनरली इसमें जो ओल्डर एज है, ओल्डर एज के साथ जो है ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है, ठीक। तो प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा। जैसे जैसे उम्र बढ़ती है या व्यक्ति जब बूढ़ा होने लगता है तो उसका जो रक्तचाप है या ब्लड प्रेशर जो है वो बढ़ने लगता है। तो the cause of the high blood pressure are not known, यानी कि जो ब्लड प्रेशर बढ़ने का कारण है अभी तक पता नहीं है, लेकिन कई ऐसे सेवरल फैक्टर्स हैं एंड कंडीशंस है which may play role, which play an important role in increasing the blood pressure of a person, ठीक है। ऐसे बहुत से फैक्टर्स हैं, बहुत से ऐसे कंडीशंस हैं जो कि ब्लड प्रेशर को बढ़ाने के लिए महत्वपूर्ण रोल अदा करती हैं। उसमें क्या-क्या हो सकता है? स्मोकिंग हो सकती है, बीइंग ओवरवेट, आपका वजन ज़्यादा है, ओबिसिटी, ओबीस यानी कि मोटापा ज़्यादा है, लैक ऑफ फिजिकल एक्टिविटी, आप कोई शारीरिक परिश्रम नहीं कर रहे होते हैं तो इसकी वजह से भी बढ़ता है। Too much salt in the diet, too much alcohol consumption, more than one or two drinks per day, stress, older age। देखिए ओल्डर एज भी इसका एक महत्वपूर्ण घटक है, फैक्टर है जिसकी वजह से ब्लड प्रेशर बढ़ता है। Genetics, family history of high blood pressure, ठीक है, फैमिली हिस्ट्री यानी कि कहने कि जेनेटिकली भी हो सकता है कि अगर आपके जो एल्डर्स रहे हैं, जो आपकी पह, आपसे पहले वाली जो पीढ़ियां रही हैं उनमें इस तरह की अगर कोई सिचुएशंस रही हैं तो वो भी एक कारण हो सकता है। Chronic kidney disease, adrenal and thyroid disorder, ये तमाम ऐसे महत्वपूर्ण फैक्टर्स हैं और कंडीशंस हैं जिसकी वजह से ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है। तो इसमें से ओल्डर एज एक फैक्टर है, तो यहाँ पर प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगले क्वेश्चन से पहले आपको बता दें कि ये जो पूरा का पूरा हमारा सेशन है इसकी पीडीएफ आपको मेरे Telegram channel study with Salman sir study IQ पर मिल जाएगी। इसके अलावा मेरा यहाँ पर ग्रुप भी है, इसी नाम से है, तो आप दोनों में जुड़ जाइए। तो जो भी यहाँ पर आपको सेशंस लिए जाते हैं उसकी पूरी पीडीएफ मिल जाएगी, वीडियो की लिंक्स मिल जाएंगी, शॉर्ट्स मिल जाएंगी। इसके अलावा आपकी कोई क्वेरी है तो आप डायरेक्ट ग्रुप में मुझसे पूछ सकते हैं। इसके अलावा मेरे इंस्टाग्राम पर भी आप डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं, study dot with Salman sir. यहाँ पर आपकी कोई पर्सनल प्रॉब्लम है, अभी आप कभी डिमोटिवेट हो जाते हैं, कैसी तैयारी करनी है, इतना लंबा सिलेबस है, तो तमाम कोई भी आपकी समस्या है तो आप डायरेक्ट मैसेज के थ्रू मुझसे बातचीत कर सकते हैं। यहाँ पर आप में से कोई अगर पेड क्लास लेना चाहता है, पेड कोर्सेज लेना चाहता है, कोई बुक्स खरीदना चाहता है study iq के द्वारा जो पब्लिश्ड बुक है, तो सलमान लाइव कोड का इस्तेमाल कर लीजिए, मैक्सिमम डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। चलिए आगे चलते हैं, अगले क्वेश्चन पर बातचीत करते हैं। Blood pressure of four person given below, ठीक है, चार लोगों का रक्तचाप या ब्लड प्रेशर नीचे दिया है, आपको बताना है whose blood pressure is normal in following, किसका जो है ब्लड प्रेशर नॉर्मल है, सामान्य है। तो श्रीमती एक्स, श्रीमान एक्स, श्रीमान वाई, श्रीमती वाई, ये दे रखा है blood pressure zero oblique six ninety, one sixty oblique one twenty, one twenty oblique eighty, one forty oblique hundred. तो क्या सामान्य होगा? तो सामान्य जो ब्लड प्रेशर होता है वन ट्वेंटी ऑब्लिक एट्टी होता है। इसमें वन ट्वेंटी जो होता है इसे हम सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर कह लें या फिर इसी को टॉप या फर्स्ट नंबर हम भी हम कहते हैं सिस्टोल। अगर आपने पहले की क्लास की होगी तो ये कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो जाएगा, अगर आपने नहीं की है तो परेशान होने की जरूरत नहीं है, आप प्रीवियस वीडियो को जाकर के देख सकते हैं, सारी चीजें आपको क्लियर हो जाएंगी। और ये जो 80 है ये डायास्टोल है, ठीक है, डायास्टोल या इसी को बॉटम या इसी को सेकंड नंबर भी कहते हैं, ठीक। तो यहां पर 120 ऑब्लिक एट किसका है? मिस्टर वाई का है। तो मिस्टर वाई कहां पर है? ऑप्शन सी में मिस्टर वाई दिए हुए हैं, तो ऑप्शन सी जो है प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और ये जो ब्लड प्रेशर नापा जाता है मिलीमीटर में नापा जाता है, किसका? एच जी, जो कि मरकरी है, ठीक है, ठीक। तो प्रश्न का सही उत्तर ऑप्शन सी हो जाएगा। अब ब्लड प्रेशर को हम थोड़ा सा कैटेगराइज करते हैं, जैसे जैसे ब्लड प्रेशर बढ़ता जाता है तो सामान्य रूप में one twenty oblique one, one twenty oblique eighty होता है। जब थोड़ा सा बढ़ता है यानी कि 120 से 129 होता है, जो सिस्टोल होता है वो बढ़ जाता है, जबकि डायास्टोल 80 कांस्टेंट रहता है, तो इसे एलिवेटेड ब्लड प्रेशर कहते हैं। वहीं 130 139 जब हो जाता है सिस्टोल और डायास्टोल 80 से नवासी तक पहुंचता है तो इसे स्टेज वन कहते हैं हाइपरटेंशन की। हाइपरटेंशन की शुरुआत हो जाती है, यह इसका पहला चरण माना जाता है। जब इससे भी ज़्यादा एक्सीड करता है, यानी कि जो हमारा डायास्टोल है ये 90 प्लस होता है और वहीं सिस्टोल 140 प्लस हो जाता है, तो स्टेज टू कहते हैं इसे हाइपरटेंशन की। और जब इससे भी ज़्यादा एक्सीड करता है, सिस्टोल चला जाता है 180 प्लस और डायस्टोल चला जाता है 120 प्लस, तो इसे हाइपरटेंसिवा टेंसिया कहते हैं। हाइपरटेंसिया, हाइपरटेंसिया, इसे हम हाइपरटेंसिया कहते हैं। इसमें जो है सिस्टोल जो है 180 प्लस हो जाता है और डायस्टोल जो है 120 प्लस हो जाता है। तो ये सिचुएशन जब आ जाए तो आपको चिंता करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, ऐसी सिचुएशन में डेथ भी हो जाती है, तो इसे हाइपरटेंसिया क्राइसिस कहते हैं, ठीक। चलिए अगले क्वेश्चन पर बात करते हैं। अब यहाँ पर वही चीज़ लिखी हुई है, आपको पीडीएफ मिल जाएगी, आप चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन पर बात करते हैं। सवाल है the blood pressure in our body is lesser than the atmospheric pressure, Greater than the atmospheric pressure, equal to the atmospheric pressure, none of the above. हमारे शरीर में रक्तचाप होता है वायुमंडलीय दाब से कम, वायुमंडलीय दाब से अधिक, वायुमंडलीय दबाव के बराबर या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो वायुमंडलीय दाब की अगर हम बात करें या एटमॉस्फेरिक प्रेशर की हम बात करें तो ये जनरली होता है 760 mm ऑफ Hg, ठीक है। और हमारा जो ब्लड प्रेशर है 120 ऑब्लिक 80 है। लेकिन जब ब्लड प्रेशर को नापा जाता है, कोई भी डॉक्टर या जब भी आप अपने ब्लड प्रेशर को मापते हैं तो ये जो हमारा एटमॉस्फेरिक प्रेशर है, ठीक है, इसी के कंसिक्वे इसी के साथ इसको मापा जाता है, ठीक है। तो इसलिए अगर देखें तो हम अपने यहां से अगर आप देखिए तो 120 760 से कम लग रहा है, लेकिन चूंकि जो ब्लड प्रेशर मापा जाता है, जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर है, इसके ऊपर ही मापा जाता है। तो बेसिकली अगर हम एटमॉस्फेरिक प्रेशर को लेकर के देखें तो 760 plus 120 is equal to हो जाएगा 880 mm ऑफ Hg। अगर हम इसमें एटमॉस्फेरिक प्रेशर को भी इंक्लूड कर ले रहे हैं तो टोटल प्रेशर जो होता है वो 880 हो जाता है। तो greater than the atmospheric pressure होता है, ना कि कम होता है, ठीक है। तो यहां पर आप देखिए आपको समझ में आ जाएगा। तो नॉर्मल एटमॉस्फेरिक प्रेशर कितना है, 760 mm ऑफ Hg, but the normal human blood pressure is 120 oblique 80 होता है। लेकिन जब एक्चुअली डॉक्टर आपके ब्लड प्रेशर को मेजर कर रहा होता है तो वो क्या करता है, जो मेजरमेंट होता है is done with respect to the atmospheric pressure. तो ये एटमॉस्फेरिक प्रेशर के रिस्पेक्ट में किया जाता है, यानी कि एटमॉस्फेरिक प्रेशर को इंक्लूड किया जाता है। तो 120 जो है ये एटमॉस्फेरिक प्रेशर के ऊपर है, ठीक। तो यानी कि ये टोटल हो जाता है 880। इसमें से अगर हम एटमॉस्फेरिक प्रेशर को निकाल देते हैं तो बचता है 120, ठीक। तो साधारण शब्दों में हम एटमॉस्फेरिक ब्लड प्रेशर को इंक्लूड नहीं कर रहे होते, जबकि ये मापा जाता है एटमॉस्फेरिक प्रेशर के रिस्पेक्ट में ही। अब यहां पर एक चीज और देखिए कि this means that the blood pressure is 120 mmHg more than the that of the atmospheric pressure. अब इसमें आप दूसरी कंडीशन देखिए कि on the other hand atmospheric pressure is measured with respect to the vacuum. अब ये जो एटमॉस्फेरिक 760 है ये किसके रिस्पेक्ट में मेजर किया जाता है, तो वैक्यूम के उसमें किया जाता है, वैक्यूम के रिस्पेक्ट में इसको कैलकुलेट किया जाता है। So the actual blood pressure of our body will be कितना हो जाएगा, 760 प्लस 120 कितना हो जाएगा, 880 mm with respect to the vacuum. तो वैक्यूम के रिस्पेक्ट में अगर देखें या कभी सवाल पूछ ले तो with respect to the vacuum हमारी बॉडी का ब्लड प्रेशर कितना है, तो 880 हो जाएगा, ठीक है। तो यहां से चीजें आपको समझ में आ गई होंगी। तो यहां से प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा।
ये वाला बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक, चलिए अगले प्रश्न पर बात करते हैं। सवाल है blood grouping was discovered by, जो हमारे ब्लड का ग्रुप है ये किसके द्वारा खोजा गया था? Louis Pasteur, William Harvey, Robert Koch या लैंडस्टीनर। रक्त समूहन की खोज किसके द्वारा की गई थी? तो इसकी खोज जो है 1900 के आसपास लैंडस्टीनर के द्वारा खोज की गई थी। ठीक, अब लैंडस्टीनर जो है इन्होंने एक अन्य साइंटिस्ट के साथ मिल करके आरएच फैक्टर का भी की भी खोज की थी। आरएच फैक्टर ये क्या होती है आगे मैं आपको डिस्क्राइब करता हूं, बस यहां समझिए कि आरएच फैक्टर की खोज भी लैंडस्टीनर के द्वारा एक अन्य व्यक्ति जिनका नाम था अलेक्जेंडर एस वीनर, इनके साथ मिलकर के खोजा गया था। आरएच का मतलब है रीसस मंकी, मंकी की एक प्रजाति है रीसस मंकी, उसमें आरएच फैक्टर की खोज की गई थी। ये बेसिकली एक एंटीजन होता है, अगर किसी व्यक्ति के ब्लड में आरएच होता है तो उसे हम आरएच पॉजिटिव कहते हैं, किसी व्यक्ति के ब्लड में आरएच एंटीजन नहीं होता है तो उसे हम आरएच निगेटिव कहते हैं। तो आरएच निगेटिव को आरएच आरएच को लेकर के एक बहुत ही फेमस बीमारी है जो ज़्यादातर महिलाओं में होती है, प्रसव के दौरान होती है, ड्यूरिंग प्रेगनेंसी होती है। उसमें क्या होती है कि पहली प्रेगनेंसी, जब महिला पहली बार प्रेग्नेंट होती है, कंसीव करती है, तो जो फीटस होता है, जो बच्चा होता है, उसकी डिलीवरी तो नॉर्मल हो जाती है, लेकिन जो दूसरा बेबी होता है उसकी डेथ हो जाती है। क्यों हो जाती है? क्योंकि अगर मान लीजिए एक इस, इस चीज़ को एरिथ्रोब्लास्टोसिस फेटालिस कहते हैं, एरिथ्रोब्लास्टोसिस फेटालिस कहते हैं, परेशान मत होइए, आगे आपको मैं स्पेलिंग के साथ लिख दूंगा और लिखा भी होगा। ठीक, तो एरिथ्रोब्लास्टोसिस फेटालिस में होता क्या है कि एक मदर जो होती है आरएच निगेटिव होती है, लेकिन जो उसके गर्भाशय में, उसके भ्रूण में जो नवजात शिशु या जिसे हम फीटस कहते हैं वो पल रहा होता है, वो आरएच पॉजिटिव होता है, क्योंकि उसका पिता जो है आरएच पॉजिटिव होता है। तो आरएच पॉजिटिव क्या है बेसिकली, मैंने पहले ही बताया कि ये एक एंटीजन है। एंटीजन बेसिकली फॉरेन पार्टिकल्स होते हैं। तो एंटीजन जब होता है वो हमारी बॉडी में एंटीजन से फाइट करने के लिए एंटीबॉडी का प्रोडक्शन होने लगता है। ठीक, तो जब बच्चे में आरएच पॉजिटिव है, मदर आरएच निगेटिव है, तो जब पहला बच्चा होगा, पहला फीटस होगा, तो जिसमें आरएच पॉजिटिव एंटीजन बन चुका है, होता है, मौजूद होता है उसके पिता के कारण, तो उसकी मदर का जो ब्लड है वो आरएच निगेटिव है, तो वो एंटीबॉडी बनाने लगता है। तो पहले डिलीवरी तो सही हो जाती है, लेकिन जब दूसरी बार मदर कंसीव करती है, प्रेग्नेंट होती है, तो उसकी बॉडी में आरएच जो एंटीजन था उसके अगेंस्ट एंटीबॉडी बन चुकी होती है। तो जब यहाँ पर एंटीबॉडी बन चुकी है तो दूसरी बार जब बच्चा उसके भ्रूण में, उसके एम्ब्रियो में पल रहा होगा तो वो आरएच पॉजिटिव होगा। तो आरएच पॉजिटिव एंटीजन है और आरएच के पॉजिटिव एंटीजन के अगेंस्ट एंटीबॉडी मदर के सिस्टम में, मदर के ब्लड में पहले से बन चुका है, तो वो कोएगुलेट कर जाएगा, ठीक है, रक्त का थक्का बना देगा, जिसकी वजह से जो दूसरा बेबी है उसकी डेथ हो जाती है।
इसी को इरिथ्रोब्लास्टोसिस फेटालिस कहते हैं। आई होप समझ में आ गया होगा। तो अब यहां पर देखिए, Karl Landsteiner was an Austrian biologist and ये एक फिजिशियन थे। इन्होंने क्या किया कि मेन ब्लड ग्रुप की खोज 1900 के आसपास इन्होंने इनके द्वारा ही की गई थी और जो क्लासिफिकेशन ऑफ ब्लड ग्रुप है इन्हीं के द्वारा एक तरह से दिया गया था। From his identification of the presence of agglutinins in the blood. Blood में इन्होंने एग्लूटिनिन्स की प्रेजेंस की वजह से ब्लड को क्लासिफाई किया, वर्गीकृत किया। एग्लूटिनिन्स क्या होते हैं? बेसिकली ये एक ऐसे सब्सटेंस होते हैं जो हमारे बॉडी में थिन लिक्विड होता है, फ्लूइड होता है, वो उसका थक्का जमाने में हेल्प करते हैं। तो एग्लूटिनिन्स बेसिकली होते क्या है कि जो हमारी बॉडी का फ्लूइड है, जो लिक्विड तरल पदार्थ है या ब्लड कह लें, तो उसको थक्का जमाने में काफ़ी मदद करते हैं, या कह लें कि जो विस्कोसिटी होती है उसको इनके द्वारा बढ़ा दिया जाता है। तो बेसिकली ये कोएगुलेट का काम करते हैं, ठीक है। जो ब्लड होता है इसको कोएगुलेट करने में हेल्प करता है, ठीक। तो इसके बेसिस पर किया गया था। इसके बाद क्या है कि अलेक्जेंडर एस वीनर और के साथ मिलकर के इन्होंने आर एच फैक्टर 1937 में इसको भी खोजा था, which was believed to be the similar antigen found in the rhesus monkey red blood cell, ठीक है। Thus enabling physicians to transfuse blood without endangering the patient. तो पेशेंट में बिना किसी खतरे के ब्लड का ट्रांसफ्यूजन किया जा सके, ब्लड को चढ़ाया जा सके, तो इसमें आर एच फैक्टर काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है। तो अभी के लिए आप इतना जानिए कि लैंडस्टीनर जो है इनके द्वारा रक्त समूहन की खोज की गई थी। आर एच फैक्टर आपको समझ में आ गया होगा, एरिथ्रोब्लास्टोसिस फेटालिस भी आपको समझ में आ गया होगा। तो अब देखिए जो ये हमारी आरबीसी है, तो जब हमारी आरबीसी जिसमें आरएच फैक्टर प्रेजेंट होता है, तो ये देखिए यहाँ पर आरएच फैक्टर लगा होता है, ये बेसिकली एंटीजन है, तो ये आरएच पॉजिटिव है, जिसमें नहीं होगा उसकी आरबीसी इस तरह से होती है, ठीक। आगे ये काम आएगा, ध्यान रखिएगा, इस पर अभी सवाल आएंगे। The blood group of universal donor is B O A A B, ठीक है। सार्वभौमिक दाता का रक्त समूह है, बी है, ओ है, ए है या ए बी है। तो यूनिवर्सल डोनर अगर हम बात करें तो किसको कहते हैं? ओ को कहते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन बी जो हो जाएगा बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। परेशान मत होइए, समझाता हूं क्यों इसे यूनिवर्सल डोनर कहते हैं। अब देखिए ब्लड ग्रुप आप अक्सर देखते होंगे पॉजिटिव और निगेटिव में होता है, A B positive, A B negative, ठीक है। तो यहां पर आप ओ में भी देखिए, ओ में एक होता है ओ पॉजिटिव और एक होता है ओ निगेटिव। तो यहां पर अगर आपका ऑप्शन आ जाए, मान लीजिए यहां पर ओ निगेटिव भी दिया होता, ठीक, या एक ऑप्शन ये दिया होता, एक ऑप्शन मान लीजिए ये दिया होता, ठीक, तो क्या इसका सही उत्तर होता? ठीक, तो यहां पर जो निगेटिव वाला है ये जो है यूनिवर्सल डोनर होता है, चूंकि यहां पर ओ निगेटिव नहीं दिया हुआ है इसलिए हमारा सही उत्तर ओ होगा। लेकिन अगर यहां पर एक ओ निगेटिव भी ऑप्शन में होता तो ओ निगेटिव जो हो जाएगा वो एक सबसे ज्यादा अप्रोप्रिएट आंसर होगा, क्योंकि यूनिवर्सल डोनर ओ निगेटिव ही होगा। लेकिन साधारणतः हम ओ को जानते हैं क्योंकि इतनी डिटेल में हम नहीं जाते ओ पॉजिटिव या ओ निगेटिव। अब यहां पर मैंने आपको अभी आर एच फैक्टर की बात की थी, तो ओ निगेटिव का मतलब है कि इसके इसमें आर एच जो एंटीजन है वो मौजूद नहीं है, और ओ और ये जो पॉजिटिव है यहाँ पर आर एच फैक्टर मौजूद है, इसलिए ये ओ पॉजिटिव है और ये ओ निगेटिव है। तो आर एच फैक्टर क्या है? बेसिकली एंटीजन है, ठीक, और इससे ओ को हम यूनिवर्सल डोनर क्यों कहते हैं, तो आप इससे समझिए, आपको समझ में अब आसानी से आएगा। ए ब्लड ग्रुप की अगर हम बात करते, देखिए ब्लड की पहले बात कर लेते हैं। ब्लड को अगर हम देखें तो दो भागों में हम डिवाइड कर सकते हैं, एक तो हमारी आरबीसी है और एक होता है हमारा प्लाज्मा। जब ब्लड को हम सेंट्रीफ्यूज करते हैं तो प्लाज्मा अलग हो जाता है, ऊपर वाला जो विस्कस येलोइश कलर का होता है उसे हम प्लाज्मा कहते हैं, ठीक। प्लाज्मा में सोडियम होता है, पोटेशियम होता है, क्लोरीन होता है, ये सारी चीज़ें होती हैं। इसके अलावा आरबीसी हमारी होती है, ठीक है, आरबीसी में ही हमारा हीमोग्लोबिन होता है जो ऑक्सीजन को कैरी करता है, ठीक। तो अब यहाँ पर देखिए कि रेड ब्लड सेल्स टाइप है, A A blood group, B, A B और चार चार तरह के जो है रक्त समूह समूह होते हैं। तो अब यहां पर देखिए कि ए वाला जो ब्लड ग्रुप है इसकी आरबीसी पे एंटीजन अटैच होता है ए, ए के साथ ए, बी के साथ बी, ए बी के साथ ए बी, ओ का मतलब जीरो समझ लीजिए, इसके साथ कोई भी एंटीजन नहीं होता है। बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट है लेकिन बहुत कॉम्प्लिकेटेड भी है, अगर ध्यान से नहीं समझेंगे तो गलत कर देंगे। ए बी, ए बी और ओ, तो इसके साथ ए एंटीजन, बी एंटीजन और ए बी के साथ ए बी एंटीजन, लेकिन ओ को हम जीरो मान लेते हैं तो इसके पास कोई भी एंटीजन नहीं है। ये आरबीसी की बात कर रहे हैं, मान लीजिए ये आरबीसी है, इसका जो ब्लड ग्रुप है बी वाला कोई व्यक्ति है जिसका ब्लड ग्रुप बी है तो उसकी आरबीसी पर एक एंटीजन लगा होगा, तो एंटीजन कौन सा होगा? बी। ये आरबीसी की हम बात कर रहे हैं, ठीक। अब इसमें एंटीजन के साथ साथ एंटीबॉडी भी होती है। एंटीबॉडी जो होती है वो प्लाज्मा में होती है। मैंने आपको बताया कि दो पार्ट है, समझ लीजिए प्लाज्मा और आरबीसी। तो जो यहाँ पर प्लाज्मा है तो प्लाज्मा में ए के अपोजिट एंटीबॉडी होती है बी, बी वाले में इसके अपोजिट होती है ए, और ए बी वाले में एंटीजन जहां दोनों, यहां पर कोई भी एंटीबॉडी नहीं होती है, लेकिन ओ वाले में दोनों ही एंटीबॉडी होती है। अगर आपने इसको समझ लिया और इसको मन मस्तिष्क में बैठा लिया तो आपको बड़े आसानी से रक्त वाले जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं आराम से आप कर लेंगे, कभी कंफ्यूजन नहीं होगी। देखिए एंटीजन क्या होता है? बेसिकली एक फॉरेन पार्टिकल होता है, उसके अगेंस्ट एंटीबॉडी होती है। एंटीबॉडी बेसिकली अगर देखें तो इम्यून रिस्पॉन्स में निकलती है हमारी प्रतिरक्षा प्रणाली के लिए, ठीक है। जो भी बैक्टीरिया है, वायरसेस हैं, उनके अगेंस्ट हमारी बॉडी में ये प्रोड्यूस होती है, इम्यून लाइन होती है, ठीक। तो अब यहाँ पर देखिए कि जो ए ब्लड ग्रुप है ये किससे रक्त ले सकता है, किससे नहीं ले सकता है, तो इसको समझिए, इसको इस तरह से समझिए, आपको समझ में आएगा ज़्यादा बेहतर तरीके से। देखिए, मान लीजिए कोई व्यक्ति है, उसके उसका जो ब्लड ग्रुप है ए है, ठीक, कोई व्यक्ति है तो उसकी जो आरबीसी होगी, ए मतलब ए ब्लड ग्रुप वाला, ठीक, और ये उसकी आरबीसी है, और ये उसका मान लीजिए प्लाज्मा है, ठीक, ये प्लाज्मा है। तो इसके पास एंटीजन है, क्या है? ए, और एंटीबॉडी कौन सी लगी है? बी, तो ये है एंटीबॉडी। अब एक व्यक्ति है, उसका जो ब्लड ग्रुप है बी है, ठीक, तो इस पे कौन सा एंटीजन लगा होगा? बी लगा होगा, और इसका जो प्लाज्मा है इसके पास जो एंटीबॉडी होगी कौन सी होगी? ए होगी। ये क्या है? एंटीबॉडी। एंटीबॉडी किसके अगेंस्ट फाइट करती है? एंटीजन के अगेंस्ट, ठीक। तो यहां पर बी है, यहां पर कौन सा एंटीजन है? बी है। तो ये जब ब्लड इसके में आएगा तो ये एंटीबॉडी इस एंटीजन को मार देगी, ये इसका थक्का जमा देगी। तो इसलिए जब ब्लड ट्रांसफ्यूजन किसी व्यक्ति को जिसका ब्लड ग्रुप ए है उसको अगर बी वर्ग वाला रक्त चढ़ाया जाएगा तो उस वो उसके लिए फेटल हो जाएगा, रक्त कोएगुलेट कर जाएगा, थक्का जम जाएगा। इसलिए बी से ए को रक्त नहीं दिया जा सकता, ठीक। ये एग्जाम्पल समझ में आया। अब इसको समझिए, यानी कि ए वाला व्यक्ति जो है ये इसका प्लाज्मा है, इसके पास एंटीबॉडी बी लगी हुई है, ये एंटीबॉडी है, ये ये इसका एंटीजन है, ठीक। तो अब ए वाला व्यक्ति है, इसकी जो आरबीसी है इसके पास भी सेम होगा एंटीजन ए, ये प्लाज्मा रहा, इसके पास एंटीबॉडी कौन सी होगी? बी होगी। तो अब ये एंटीबॉडी यहां पर जो एंटीजन है कौन सा है? ए है, बी नहीं है, ठीक। तो ये इसको आने देगा आराम से, अगर यहां पर बी होता तो इसको नहीं आने देगा, ठीक। तो ए से ये रक्त ले सकता है। इसके अलावा ये जो है ओ से भी ले सकता है। ये मान लीजिए कोई व्यक्ति है, उसका ब्लड ग्रुप है ओ, ठीक है, ओ है, ये इसका प्लाज्मा है, ठीक, यहां पर अगर हम देखें तो ओ वाले व्यक्ति के पास क्या होता है बेसिकली, आप देखिए अभी फ्लो में चार्ट में आपको दिखाया मैंने, कंफ्यूजन ना हो आपको। तो इसके पास क्या होता है, कोई भी एंटीजन नहीं होता है, इसकी आरबीसी में कोई भी एंटीजन मौजूद नहीं होती है। तो यहां पर कोई एंटीजन नहीं है, ठीक, लेकिन यहां पर एंटीबॉडी कौन सी है, ए बी है। तो अब जब हम इसको इस वाले में चढ़ाएंगे तो यहां पर एंटीबॉडी कौन सी है, बी है, और एंटीबॉडी भी यहाँ पर, तो एंटीबॉडी एंटीबॉडी दोनों ही इम्यून सिस्टम के लिए है, तो ये आपस में नहीं टकराएंगे। लेकिन यहाँ पर कोई एंटीजन नहीं है जिसके खिलाफ ये लड़ सके या अवरोध बन सके। तो ओ और ए दोनों से ही ए ब्लड ग्रुप वाला व्यक्ति जो है रक्त ले सकता है, इसके अलावा नहीं ले सकता है। उम्मीद है कि समझ में आया होगा आपको, नहीं समझ में आएगा तो प्रैक्टिस करिएगा और कमेंट सेक्शन में पूछिएगा। तो इसी तरह से इसकी क्रियाविधि बी वाले के साथ है, तो बी वाला बी और ओ से ले लेगा। अब यहां पर एंटीजन ए बी वाला है, इसे हम यूनिवर्सल रेसिपिएंट कहते हैं। क्यों कहते हैं कि यहां पर ए बी एंटीजन है लेकिन एंटीबॉडी नहीं है। एंटीबॉडी अगर होती तो ये फाइट करती, तो ये किसी के पास भी चला आएगा यहां पर, तो ये यूनिवर्सल रिसीवर है और ये यूनिवर्सल डोनर है, ठीक। तो यहां से प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा। अगर ओ निगेटिव ऑप्शन में होता तो ओ निगेटिव जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाता। Individual with blood group O are universal donor because their red blood cells have neither A or nor B antigen on their surface, so the blood of a person having O group can be given to people with any blood group, ठीक है। चलिए, कोई कंफ्यूजन यहां तक? चलिए आगे बढ़ते हैं। For human blood transfusion which blood, ठीक है, आपको बताना है ह्यूमन ब्लड ट्रांसफ्यूजन के संदर्भ में एसर्शन और रीजन दिया हुआ है। People with A B blood group are universal recipient, सही है, आपको पिछले क्वेश्चन में बता दिया। Red blood cells of blood group A B has no antigen, क्या ये सही है? नहीं है, क्योंकि दोनों ही एंटीजन उसके पास होते हैं, ए और बी दोनों ही एंटीजन है, ठीक, लेकिन एंटीबॉडी कोई नहीं है। तो यहां पर आप देखिए क्या हो गया, पहला वाला जो है सही है, दूसरा गलत है, तो option A is true, R is false. तो फिर पहला और दूसरा कि ये इसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन है कि नहीं है, हो ही नहीं सकता। तो पहला वाला सही, दूसरा वाला गलत, तो option C would be the correct answer, ठीक है। Blood group A B individuals have both A and B antigens on the surface of RBC and their blood plasma does not contain any antibody. तो कोई भी इनके प्लाज्मा में एंटीबॉडी नहीं होती, जबकि दोनों ही एंटीजन मौजूद होते हैं। Therefore an individual with type AB blood can receive blood from any group with AB being preferable but cannot donate blood to any group of other than AB. They are known as universal recipient. ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है, a man having A blood group met with a serious road accident and the doctor advised for blood transfusion. उसे ब्लड चढ़ाने की जरूरत है, डॉक्टर ने एडवाइस किया, ठीक। The relatives were asked to donate blood whose blood groups were found to be as follows. उसने, डॉक्टर ने कहा, डॉक्टर ने उनके रिश्तेदारों से कहा कि उसे रक्त चढ़ाने की जरूरत है। तो उनके रिश्तेदार जो है, वाइफ है उसका जो ब्लड है ओ है, ब्रदर है ए बी है, सन है ए है, डॉटर है ओ है। तो among who among the above relations could donate blood to the injured man. ठीक है, ये चार कोड दिए हुए हैं और आपको बताना है कि इनमें से कौन सा रिश्तेदार उसे ब्लड दे सकता है। क्या ब्लड ग्रुप है उसका? ए है। तो अभी पिछले क्वेश्चन में हमने कहा कि ए किससे ब्लड ले सकता है, सिर्फ ए और ओ से ले सकता है। तो ओ है पत्नी का, ए है पुत्र का और ओ है पुत्री का। तो एक तीन चार, एक तीन चार किसमें दिया हुआ है? डी वाला ऑप्शन, ठीक। तो D would be the correct answer. चलिए, समझ में आ रहा है? फिर से समझाऊं? चलिए, समझ में आ गया होगा आपको, ठीक है। तो यहां पर देख लीजिए, ए ब्लड ग्रुप है उसके पास, उसके में एंटीजन थोड़ा सा समझाई देता हूं। ये रही उसकी आरबीसी, ए ब्लड ग्रुप वाले की, इसके पास एंटीजन रहा ए, इसका जो प्लाज्मा है इसके पास एंटीबॉडी कौन सी है? बी है, ठीक। तो अब यहां पर देखिए कि अगर ए वाला ही इसको देगा तो क्या होगा, ए वाले के पास कौन सा एंटीबॉडी एंटीजन होगा? ए होगा, और ये है क्या है? बी। तो ये दोनों क्लैश नहीं करेंगे, इसलिए ए से ले सकता है। ओ वाले को देखें तो ओ वाले के पास कोई एंटीजन है ही नहीं, तो एंटीबॉडी किससे लड़ेगी जब एंटीजन ही नहीं है, तो इसलिए ओ और ए से ले सकते हैं। तो इसलिए यहां पर ओ वाला सही दे सकता है, ए वाला दे सकता है, और जो पुत्री है ओ दे सकती है, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है, a person meets with an accident and needs a blood transfusion but there is no time to check his blood group, which of the following blood groups could be given to him. ठीक, एक व्यक्ति है, उसका रोड एक्सीडेंट हो गया, उसका इतना टाइम नहीं है कि उसके खून को चेक किया जा सके और उसे ब्लड चढ़ाने की जरूरत है। तो ऐसे मामले में जबकि इतना भी टाइम ना हो कि उसका ब्लड चेक किया जा सके, तो किसका ब्लड आप दे सकते हैं? तो यूनिवर्सल डोनर की बात अभी मैंने की थी। देखिए पॉजिटिव निगेटिव यहां पर आ गया आरएच फैक्टर वाला, तो ओ निगेटिव जो हो जाएगा बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ऑप्शन बी बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। देखिए यहां पर there are four main blood groups defined by the ABO system, blood group A, blood group B, blood group AB, blood group O. तो A has A antigen on RBC with antibody on in the plasma. B के पास बी एंटीजन, एंटीबॉडी कौन सी होगी? ए होगी प्लाज्मा में। ए बी के पास दोनों ही antigen but no antibodies. O blood group के पास has no antigen but both anti A and anti B और एंटीबॉडीज इन द प्लाज्मा. अब यहां तक तो चीजें समझ में आ गई, ठीक, कि ओ वाला जो है क्योंकि इसके पास कोई एंटीजन नहीं है तो हम उसको दे सकते हैं, क्योंकि जब एंटीजन नहीं है तो जो उस भी उसका ब्लड ग्रुप होगा उसमें जो भी एंटीबॉडी होगी किससे लड़ेगी, एंटीजन ही नहीं है तो एंटीजन किसके पास नहीं है, ओ के पास नहीं है एंटीजन, तो ओ को हम दे सकते हैं। अब ओ में भी कौन सा हम प्रीफर करेंगे, ओ निगेटिव को करेंगे। क्यों? Red blood cells sometimes have another antigen जिसे हम कहते हैं आरएच, जो कि protein sorry a protein known as RHD, ठीक है, रीसस मंकी वाला जो आरएच फैक्टर है इसको आरएचडी से हम डिनोट करते हैं। तो जब ये होता है तो जो जिसके पास होगा उसे ओ पॉजिटिव कह देंगे, जिसके पास नहीं होगा ओ निगेटिव कह देंगे। तो ठीक है, तो ये भी क्या है, एक बेसिकली एंटीजन है। अब अगर मान लीजिए ये पॉजिटिव है, एंटीजन है, तो एंटीजन बेसिकली क्या करेगा, थोड़ा सा कुछ ना कुछ तो प्रॉब्लम कर सकता है, क्रिएट कर सकता है ना, क्योंकि ऑलरेडी वहां पर एंटीबॉडी मौजूद है, तो इसलिए ओ निगेटिव को हम प्रिफर करेंगे। ठीक है, तो यहां से प्रश्न का सही उत्तर ऑप्शन बी हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। इफ थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन भी देख ही लेते हैं। If this present the blood group is RH D positive, if it is absent the blood group is RHD negative. In most cases ORHD negative blood can safely be given to anyone. ये किसी को भी दिया जा सकता है, लेकिन ओ को भी दिया ही जा सकता है जो पॉजिटिव होता है, लेकिन अगर दोनों मौजूद हो तो हम निगेटिव वाले को देना प्रीफर करेंगे, क्योंकि उसके पास किसी भी तरह का कोई भी एंटीजन ही नहीं होता है कि जिसके विरुद्ध जो एंटीबॉडीज सामने वाले व्यक्ति के ब्लड में बन रही बनी हुई है उसके प्लाज्मा में, वो रक्त का थक्का जमा सके। ठीक, चलिए, if the blood group of father is A and mother is O, then what will be the blood group of son? B, A, B, O, B, A, B और O, क्या होगा? तो इसका क्या सही उत्तर होगा फटाफट आप लोग बताइए। देखिए इसी चीज को अगर देखते हुए देखें तो आपको यहां से समझ में आ जाएगा। ठीक, तो यहां पर आप देखिए कि पेरेंट्स में अगर फादर ए है और मदर की बात करें तो ओ है, तो ठीक है, तो जो या तो ओ होगा या तो ए ही होगा, ठीक है, बी तो हो ही नहीं सकता, ठीक, ए बी भी नहीं होगा क्योंकि वहां पर जो एंटीजन एंटीबॉडी बॉडी वाला कॉन्सेप्ट है वो नहीं हो सकता है, क्योंकि ए से अगर देखें तो क्या क्या आएगा, ए एंटीजन आ जाएगा, एंटीबॉडी बी आएगी, ओ में देखें यहाँ पर कोई एंटीजन नहीं कोई, तो ये आप देखिए यहाँ पर क्या है, एंटीजन बी मिलेगा, एंटीजन बी नहीं मिलेगा तो ये भी नहीं होगा, अब जब एंटीजन बी ही नहीं मिला तो ये भी नहीं होगा। ठीक, तो यहां से प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ओ हो जाएगा। ठीक, तो C would be the correct answer, क्योंकि यहां पर ए दिया नहीं है, या ये भी दिया होता तो ये भी सही उत्तर हो जाता।
Mother fetus RH blood type incompatibility problems can occur if mother is and her fetus is. अभी मैंने इरिथ्रोब्लास्टोसिस फेटालिस आपको समझाया, तो वही क्वेश्चन है कि मदर क्या होगी। मदर जो है इसमें आर एच नेगेटिव होती है, जो कि जब फीटस है उसमें आर एच मौजूद होता है, आर एच पॉजिटिव होता है। तो आर एच पॉजिटिव क्या है, एक एंटीजन है, तो एंटीजन के वजह से जो मदर का ब्लड है वो एंटीबॉडी बना लेता है। तो जब दूसरा बेबी होता है तो उसके, उसमें जो मौजूद होता है एंटीजन उससे फाइट करने लगता है, ब्लड का थक्का जमा देता है, जिससे दूसरे बेबी की मृत्यु हो जाती है। जिसी इसी को इरिथ्रोब्लास्टोसिस फेटालिस कहते हैं, या इसी को इन इसमें देखें तो इनकम्पैटिबिलिटी आ जाती है। तो यहाँ पर हो जाएगा आर एच निगेटिव और आर एच पॉजिटिव, तो बी वाला इसका सही उत्तर हो जाएगा। ये देखिए आपको समझ में आएगा। देखिए ये यहाँ पर देखिए फर्स्ट प्रेगनेंसी, बिटवीन प्रेगनेंसी, इन दोनों प्रेगनेंसी के बीच, और ये सेकंड प्रेगनेंसी, ठीक। अब देखिए इसको चित्र के माध्यम से समझिए। आर एच है मदर, इसके पास कोई भी एंटीजन नहीं है। अब जो ये फर्स्ट आर एच फीटस है, ये जो फीटस बन रहा है ये आर एच प्लस है, ठीक। तो ये क्या है, आर एच प्लस एंटीजन है। एंटीजन के अगेंस्ट हमारी बॉडी में एंटीबॉडीज बनती है प्लाज्मा में। एंटीबॉडी क्या करती है, हमारी प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूत करती है, और जो भी बैक्टीरियाज होते हैं, वायरसेस होते हैं, या जो भी हम कह लें इन्फेक्शंस होते हैं, उनके अगेंस्ट फाइट करते हैं, ठीक। तो अब यहाँ पर जो एंटीजन, अ, आर एच है, तो इसके अगेंस्ट मदर का जो ब्लड है ये आर एच को, R H anti, R H antigen के अगेंस्ट एंटीबॉडी को क्रिएट कर लेगा। तो अब देखिए एंटी आर एच एंटीबॉडीज इसमें क्रिएट हो गई, पहला बेबी हो गया, लेकिन दूसरी क-, प्रेगनेंसी के बीच में मदर के जो पूरा का पूरा सिस्टम था उसमें एंटीबॉडी बन गई जो एंटी आर एच होती है। तो जब दूसरी बार मदर प्रेग्नेंट होती है और आर एच फीटस होता है तो ये एंटीबॉडीज इसके अगेंस्ट फाइट करती हैं और जो फीटस है उसकी डेथ हो जाती है। इसी को एरिथ्रोब्लास्टोसिस फेटालिस कहते हैं, ठीक। तो देख लीजिए erythroblastosis fetalis also known as haemolytic anaemia, इसे हीमोलिटिक एनीमिया भी कहते हैं, is a serious medical condition that most commonly result from maternal fetal RH blood type incompatibility. ठीक है, मदर और फीटस के बीच जो आरएच ब्लड इनकम्पैटिबिलिटी होती है उसकी वजह से ये होता है। If a woman which who is RH negative and father who is RH positive conceives a child, the fetus may have may have RH factor, that is he would be a RH positive. जो फीटस होगा वो RH पॉजिटिव होगा और इसी की वजह से ये एक इनकम्पेटिबिलिटी आ जाती है कि मदर निगेटिव है, जो फीटस है वो पॉजिटिव है, तो एक इनकम्पेटिबिलिटी आती है जो कि लीड कर देता है प्रेगनेंसी में कॉम्प्लिकेशंस में, और यहाँ पर जो बात करें तो बच्चे की डेथ भी हो जाती है, ठीक, क्योंकि इसकी वजह से सीवियर एनीमिया जैसी कंडीशन जो है क्रिएट हो जाती है, जिसकी वजह से बेबी की डेथ हो जाती है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, what is the pH level of blood of a normal person. Normal person की ब्लड की अगर हम बात करें तो लास्ट क्लास अगर आपने की होगी तो उसमें देखा होगा कि जो ब्लड की हम बात कर रहे थे एसिडिक होता है कि बेसिक होता है कि न्यूट्रल होता है, तो जो साधारण मनुष्य की ब्लड की अगर हम बात करें तो वो हल्का सा क्षारीय होता है, स्लाइटली एल्कलाइन होता है। तो अब यहाँ पर पैरामीटर्स क्या है, 0 टू 7 एंड 14। तो यहाँ पर 7 को हम न्यूट्रल मानते हैं, जिसे हम हिंदी में उदासीन कहते हैं। अब किसी का भी जो पीएच वैल्यू है 7 से कम होती है और जितना ये 0 तरफ बढ़ती जाती है वो उतना ज़्यादा अम्लीय या उतना ज़्यादा एसिडिक होता है, ठीक। और इधर जितना बढ़ता है वो उतना ही ज़्यादा एल्कलाइन या क्षारीय होता चला जाता है, साल्टी होता जाता है। तो जो ब्लड ग्रुप है, ब्लड है वो 7.35 से लेकर के 7.45 के बीच होता है। तो जो ह्यूमन ब्लड है ये क्या होगा, स्लाइटली एल्कलाइन होगा, ठीक। तो ऑप्शन सी का बिल्कुल सही हो जाएगा। देखिए यहाँ पर ये है, ठीक, तो ये बेसिकली क्या होगा, बेसिक या हम इसे स्लाइटली एल्कलाइन कह देंगे, ठीक है। चलिए बहुत अच्छा। An antigen is a substance which destroys harmful bacteria, is used to treat poisoning, lowers body temperature या stimulate formation of antibody. Antigen वह पदार्थ है जो हानिकारक जीवाणुओं को नष्ट करता है, विषाक्तता के इलाज के लिए प्रयोग किया जाता है, शरीर का तापमान कम करता है, एंटीबॉडी के निर्माण को उत्तेजित करता है। क्या होगा इसका सही उत्तर? अभी मैंने पहले ही बताया कि एंटीजन्स के अगेंस्ट एंटीबॉडी प्रोड्यूस होती है, ठीक, फाइट करने के लिए तो क्या है, स्टिमुलेट फॉर्मेशन ऑफ एंटीबॉडी। तो option D would be the correct answer, ठीक है। जो एंटीजन है उससे लड़ने के लिए जो हमारी बॉडी की इम्यून सिस्टम है वो एंटीबॉडी को क्रिएट करती है, ठीक है। जनरली आप देखिए कभी-कभी आपको फीवर होता है या कभी जुकाम हो जाता है, जो हल्की फुल्की चीज़ें होती हैं, और आप दवा नहीं भी लेते हैं तो भी आप ठीक हो जाते हैं। क्यों हो जाते हैं? क्योंकि जो वायरल फीवर होता है किसकी वजह से होता है? जो वायरसेस होते हैं हवा में, ठीक है, उसकी वजह से हमें वायरल फीवर होता है, ठीक है, जुकाम वगैरह इस तरह की चीज़ें होती हैं। तो दरअसल हम दवा नहीं खाते हैं तब भी सही हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि जो हमारी बॉडी का इम्यून सिस्टम है, जब कोई भी फॉरेन पार्टिकल या बाहर का कोई कण हमारे शरीर में आता है, वो चाहे वायरस पार्टिकल हो या कोई भी चीज़ हो, तो हमारी बॉडी उसके रिस्पॉन्स में एंटीबॉडी को फॉर्मेशन करना शुरू कर देती है, जिससे कि जो एंटीबॉडी होती है वो उस फॉरेन पार्टिकल के अगेंस्ट फाइट करती है, ठीक है। तो यहाँ पर जो एंटीजन होगा यह ऐसा सब्सटेंस है या ऐसा पदार्थ है जो हमारे शरीर में एंटीबॉडी के निर्माण को उत्तेजित कर देता है, ठीक है। तो antigen is usually a foreign protein molecule, in some cases it is a polysaccharide. कभी कभी ये पॉलीसैकेराइड भी होता है basically which enters <coughs> sorry which enters the body fluid, हमारे बॉडी फ्लूइड में आ जाता है as a part of infectious agent and is capable of inducing the production of specific antibody. तो हमारी शरीर उसके अगेंस्ट स्पेसिफिक एंटीबॉडी का प्रोडक्शन शुरू कर देती है, जिसकी वजह से हमारे जो इम्यून सिस्टम है उसकी वजह से हमारी बॉडी प्रोटेक्ट होती है, ठीक। तो बेसिकली यहाँ पर देखिए क्या है, ये एक फॉरेन प्रोटीन मॉलिक्यूल होता है। इसके अलावा it is a blood protein globulin which may make an infected animal immune to a foreign antigen. This response is called immune response, ठीक है। तो आप इसका भी चाहे तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो एंटीजन के अगेंस्ट जो है हमारे शरीर में एंटीबॉडी का प्रोडक्शन होता है, जिससे कि हमारा शरीर स्वस्थ बना रहता है। Which of the following helps us in protecting from infection? RBC, WBC, blood plasma या हीमोग्लोबिन। निम्नलिखित में से कौन हमें संक्रमण से बचाने में मदद करता है? अब देखिए वहां पर तो मामला आ गया था एंटीजन और एंटीबॉडी का, तो अब यहां आपको बताना है आरबीसी करती है, डब्ल्यूबीसी करती है, ब्लड प्लाज्मा करती है या हीमोग्लोबिन करती है। तो देखिए आप पहली क्लास अगर आपने ली होगी circulatory system की, तो शायद उसमें एक क्वेश्चन इससे रिलेटेड था कि एक क्वेश्चन था कि आरबीसी के क्या क्या काम है, तो उसमें एक ऑप्शन शायद ये भी था कि इम्यून सिस्टम से रिलेटेड। तो आरबीसी का वो फंक्शन नहीं था, तो आरबीसी इम्यून सिस्टम से संबंधित नहीं है। ब्लड प्लाज्मा, ब्लड प्लाज्मा भी नहीं है, ठीक है। हीमोग्लोबिन रक्त को कलर देता है, बचा क्या? डब्ल्यूबीसी, ठीक है। इसी को हम ल्यूकोसाइट भी कहते हैं, ल्यूकोसाइट। तो डब्ल्यूबीसी बेसिकली है इम्यून सिस्टम से जुड़ी होती है और हमें इन्फेक्शन से बचाने में मदद करती है। अब इसको देखें तो जो डब्ल्यूबीसी है इसको हम दो तीन भागों में अलग अलग करके देखते हैं। तो इसमें देखें तो एक होता है ग्रेन्युलोसाइट, लिम्फोसाइट, मोनोसाइट।
और मोनोसाइट। ग्रेन्युलोसाइट में तीन आते हैं, कौन कौन से? न्यूट्रोफिल्स, इओसिनोफिल्स और बेसोफिल्स। तो ये जो है ग्रेन्युलोसाइट्स में आते हैं, ठीक है। और इसके बाद लिम्फोसाइट और मोनोसाइट, ये आपको इसके अलग-अलग कंपोनेंट हैं। तो बेसिकली लिम्फोसाइट में देखें तो दो तरह की सेल आती हैं, B lymphocyte and T lymphocyte, ठीक है। तो जो टी लिम्फोसाइट है तो ये हमारे इम्यून से जुड़ी हुई है, इम्यून रिस्पॉन्स से, ठीक है। और बी लिम्फोसाइट की अगर बात करें तो ये बेसिकली एंटीबॉडी बनाती है, ठीक। तो यहां पर आप देखिए जो लिम्फोसाइट है बेसिकली, या हम कह लें कि पूरी तरह, क्योंकि लिम्फोसाइट बेसिकली पार्ट है किसका, डब्ल्यूबीसी का, तो ये जो है हमारे इम्यून रिस्पॉन्स में महत्वपूर्ण भूमिका अदा करती है। तो यहां से प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा डब्ल्यूबीसी हो जाएगा, ना कि आरबीसी, हीमोग्लोबिन या ब्लड प्लाज्मा, ठीक है। चलिए, व्हाइट ब्लड कॉर्पसल्स या WBCs are disease fighting cells found in blood. When our blood is infected by any harmful bacteria or virus at any place in the body, white blood corpuscles reach there and eat up or destroy these harmful outsiders, ठीक है। तो इसमें डब्ल्यूबीसी का महत्वपूर्ण रोल होता है हमारे इम्यून रिस्पॉन्स को लेकर के। चलिए अगला देखते हैं, antibodies are formed in blood plasma by which of the following, monocyte, lymphocyte, eosinophils, neutrophils. तो अभी मैंने यहीं पर आपको बताया कि आप यहां पर देखिए क्या है, तो बी लिम्फोसाइट क्या करती है, एंटीबॉडी को क्रिएट करती है। और क्वेश्चन क्या पूछा है कि antibodies are formed in blood plasma by which of the following. तो लिम्फोसाइट हो गया, लिम्फोसाइट क्या है, डब्ल्यूबीसी है, डब्ल्यूबीसी तो ये भी है, ठीक है। इओसिनोफिल, बेसोफिल्स, न्यूट्रोफिल्स ये क्या है, ग्रेनुलोसाइट है। तो यहां पर लिम्फोसाइट के द्वारा एंटीबॉडीज बनाई जा रही है, ठीक है। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा। और जो लिम्फोसाइट जो बी है, जो एंटीबॉडी बना रही है, इनका प्रोडक्शन होता है बोन मैरो में। बी से आप ऐसे समझ लीजिए बोन मैरो, ठीक है, इनका प्रोडक्शन बोन मैरो में होता है या डेवलप वहीं पर होती है। लिम्फोसाइट के स्ट्रक्चर की बात करें तो कुछ इस तरह से इनका स्ट्रक्चर होता है। यहाँ पर आपको एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम भी मिल जाएगा, राइबोसोम मिलेगा, यहाँ पर न्यूक्लियस है इसका, ये पूरा का पूरा वाला पोर्शन, ये माइटोकॉन्ड्रिया यहाँ पर मिलेगी, ये जो यहाँ पर लिक्विड फ्लूइड है इसे हम साइटोप्लाज्म कहते हैं। कुछ इस तरह से इसका स्ट्रक्चर सॉरी स्ट्रक्चर होता है। चलिए, लिम्फोसाइट्स प्रोड्यूस एंटीबॉडी, ठीक है, in blood plasma and are responsible for inactivating poisonous substances, ठीक है। लिम्फोसाइट्स आर वेरी बेसिकली देखें ये जो है व्हाइट ब्लड सेल्स में बहुत छोटी आ, मतलब सेल्स होती हैं और इनके जो न्यूक्लियस होते हैं, यहाँ पर आप देखिए कि पूरे की पूरी सेल में सबसे बड़ा जो पोर्शन आपको दिख रहा है किसका, न्यूक्लियस का दिख रहा है, ये रहा न्यूक्लियस, ठीक है। तो न्यूक्लियस इनके जो है काफ़ी बड़े होते हैं, लार्ज होते हैं। Wanders in the whole body, अब पूरे शरीर में इधर उधर ये घूमते रहते हैं, वंडर करते रहते हैं, ठीक है। और जहाँ कहीं पे भी इस तरह की चीज़ें देखने को मिलती हैं, यानी कि जब भी कोई एंटीजन होता है तो वहाँ पर उसे पहुँच करके उसको किल कर देती हैं या डिस्ट्रॉय कर देते हैं। और ये इनकी बात करें जो डब्ल्यू बी सी काउंट होता है ये अबाउट ट्वेंटी टू ट्वेंटी फाइव परसेंट होता है हमारे टोटल जो डब्ल्यू बी सी, जो हमारी बॉडी में टोटल डब्ल्यू बी सी होती है उसका ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव परसेंट जो होती है लिम्फोसाइट होती है, ठीक। चलिए यहाँ पर देखिए टी और बी सेल के बारे में भी दिया हुआ है। Lymphocytes include natural killers, T और बी को हम नेचुरल किलर्स कहते हैं, which are major cellular components of the immune response. अगला क्वेश्चन है the viscous nature of the human blood is due to proteins in blood, platelets in plasma, RBC and WBC in blood, all of the above. तो जो हमारे रक्त का चिपचिपापन होता है वो बेसिकली देखें तो किसकी वजह से होता है, तो रक्त में जो एक प्रोटीन मौजूद होती है उसकी वजह से होता है। प्लाज्मा का इसके में कोई रोल नहीं होता है, क्योंकि प्लेटलेट्स की बात करें, आरबीसी डब्ल्यूबीसी की बात करें तो इनका अपना अलग महत्वपूर्ण रोल है। आरबीसी बेसिकली कलर देती है, ठीक है, और हीमोग्लोबिन की वजह से, और हीमोग्लोबिन जो है ऑक्सीजन को लेके जाता है, एक तरह से गैसेस को एक से दूसरे अंगों तक लेकर के जाता है। डब्ल्यूबीसी इम्यून रिस्पांस में काम करता है, तो इनका ये नहीं होता है। प्लेटलेट्स जो है डेंगू में देखें, अगर जो डेंगू जब हो जाता है तो प्लेटलेट्स काउंट्स गिर जाता है, तो वहाँ पर भी तो ये रक्त में जो प्रोटीन मौजूद होती है उसकी वजह से इस इसकी विस्कोसिटी जो बढ़ जाती है। The primary determinants of the blood viscosity is haematocrit and plasma. ये हेमेटोक्रिट क्या है, एक प्रोटीन है, ठीक है। Plasma viscosity is determined by the water content and macromolecule components, so these factors that affect blood viscosity are the plasma protein concentration. तो यहां पर जो ब्लड में प्रोटीन मौजूद है हेमेटोक्रिट, इसकी वजह से इसकी विस्कोसिटी है, ठीक। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, diameter of the white blood corpuscles in human body. देखिए ये कुछ फैक्चुअल चीज़ें हैं, इसमें कोई कॉन्सेप्ट नहीं लगता है कि जो डायमीटर है व्हाइट ब्लड सेल्स उनकी कितनी होती है, तो ये पॉइंट जीरो जीरो सेवन मिलीमीटर होती है। इसको आप ऐसे ही रट लीजिए, याद कर लीजिए, इसमें कोई कॉन्सेप्ट काम नहीं कर रहा है, तो यहाँ पर आप इतना ही जानिए, ठीक है।
तो नंबर ऑफ ल्यूकोसाइट्स यानी डब्ल्यूबीसी की अगर बात करें तो ब्लड में अगर देखें तो इंडिकेटर ऑफ द डिजीज होती है, यानी कि जब इनकी मात्रा जब बढ़ जाती है और इनका जो शेप है वो थोड़ा सा डिस्टॉर्टेड हो जाता है तो ये बताता है कि हमारे शरीर में कि हम किसी बीमारी से ग्रसित हैं। तो नॉर्मल वाइट ब्लड सेल्स की अगर बात करें हमारे बॉडी में जो होता है 4000 से 11000 पर माइक्रोलीटर ऑफ ब्लड, पर माइक्रोलीटर ऑफ ब्लड बात करें तो 4000 से 11000 के बीच होती है वाइट ब्लड सेल्स। और ये टोटल कितना मेकअप करती है, टोटल ब्लड वॉल्यूम का एक परसेंट मेकअप करती है, ठीक है, approximately one percent of the total blood volume in a healthy adult, ठीक। अब यहाँ पर देखिए कि जब इनकी जो संख्या है बढ़ जाती है वाइट ब्लड सेल्स की, the increase in the number of the leucocytes over upper limits, यानी कि 11000 से बढ़ जाती है तो इसको हम कहते हैं ल्यूकोसाइटोसिस, और 4000 से जब ये कम हो जाती है तो इसको ल्यूकोपेनिया कहते हैं। तो ल्यूकोपेनिया का मतलब है कि हमारी बॉडी में पर माइक्रोलीटर ऑफ ब्लड में 4000 से कम जो है ल्यूकोसाइट्स हैं या वाइट ब्लड सेल्स हैं, तो इसको ल्यूकोपेनिया कहते हैं। वहीं अगर इसकी बात करें जब ये 11000 से ज़्यादा हो जाती है तो इसको हम ल्यूकोसाइटोसिस कहते हैं। डायामीटर होता है point zero zero seven M M. चलिए, in pathology excess of white corpuscles in blood is called. जब हमारे शरीर में अगर देखें तो जो ब्लड वाइट ब्लड सेल्स हैं उनकी मात्रा बहुत ज़्यादा हो जाती है तो उसको पैथोलॉजी के टर्म में हम क्या कहते हैं, रक्त में श्वेत कणिकाओं की अधिक अधिकता को पैथोलॉजी कहते हैं। उसकी पैथोलॉजी को क्या कहते हैं, एनॉक्सिया, ल्यूकेमिया, एनीमिया, सेप्टिसीमिया। तो इसको ल्यूकेमिया कहते हैं। ल्यूकेमिया बेसिकली एक ग्रुप ऑफ कैंसर है जिसमें जो हमारी डब्ल्यूबीसी है उसकी जो ग्रोथ है, देखिए उस सेल की ग्रोथ देखिए तो एबनॉर्मल तरीके से उसकी ग्रोथ होने लगती है। आप इस चित्र के माध्यम से देखिए ये नॉर्मल ब्लड है, ठीक है। नॉर्मल ब्लड में आप देखिए तो रेड ब्लड सेल्स की आ, क्या है, न्यूट्रोफिल्स, ये न्यूट्रोफिल्स क्या है, डब्ल्यूबीसीज हैं, ठीक है। मोनोसिस की देखिए इस तरह। लेकिन जब ल्यूकीमिया होता है, ल्यूकीमिया बेसिकली क्या है, ग्रुप ऑफ कैंसर्स होता है, तो यहाँ पर देखिए तो ये ल्यूकीमिया सेल्स होती है, किस तरह से इनका जो शेप है बड़ा हो जा रहा है, किस तरह से अलग तरीके से हो जा रहा है, तो ल्यूकीमिया हो जाता है। Leukaemia is a group of cancer that usually begins in the bone marrow. कहाँ पर इसकी शुरुआत होती है, बोन मैरो में होती है, और इसमें एबनॉर्मल वाइट ब्लड सेल्स का प्रोडक्शन होने लगता है। White blood cells are not fully develop, इसमें क्या होता है, पूरी तरह से इनका डेवलपमेंट या पूरा विकास नहीं हो पाता है, एंड आर कॉल्ड ब्लास्ट और ल्यूकेमिया सेल्स। तो इन्हें ब्लास्ट या ल्यूकेमिया सेल्स भी हम कहते हैं। और इसके जो सिम्टम्स होते हैं बेसिकली ब्लीडिंग और ब्रशिंग प्रॉब्लम्स इसमें देखने को मिलती है। तो चीज़ें आपको समझ में आई होंगी। और आज देखें तो जो circulatory system था वो पूरा कंप्लीट हुआ। क्वेश्चन तो बहुत सारे बनते ही रहते हैं, लेकिन लगभग उतने क्वेश्चंस आपको करा दिए गए हैं कि लगभग कोई भी सवाल अगर पूछा जाता है ब्लड circulatory system से तो आप उसे आसानी से कर लेंगे। हमने ब्लड ग्रुप से भी रिलेटेड कुछ क्वेश्चन को किया, जो कॉन्सेप्ट दिया आप उसको ध्यान रखिए। तो ब्लड ट्रांसफ्यूजन के दौरान यानी कि जब किसी भी व्यक्ति को रक्त चढ़ाया जाता है तो किसका चढ़ाना है किसका नहीं चढ़ाना है, ठीक, तो आप उसको भी आसानी से कर लेंगे। तो इसको जरूर एक बार देख लीजिएगा क्योंकि कंफ्यूजन क्रिएट होती है। तो डब्ल्यू बी सी आर बी सी से रिलेटेड हम लोगों ने कुछ क्वेश्चन किए। कोई क्वेरी है, कोई डाउट है, कमेंट सेक्शन में बताइए, मेरे टेलीग्राम ग्रुप पर बताइए, मुझे आप इंस्टाग्राम पर भी मैसेज करके डायरेक्ट कनेक्ट हो सकते हैं। तो जो भी आपकी कोई क्वेरी है, कोई सुझाव है तो ज़रूर आप दीजिएगा। आपकी जो प्रतिक्रियाएं हैं वो उसके लिए हमें इंतज़ार रहता है। तो मिलते हैं अगले लाइव सेशन में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। जय हिंद, जय भारत।